जम्मू कश्मीर अपनी खुपसूर्थी के लिए जाना जाता है वहीं कश्मीर की लड़कियां भी खुपसूर्थी के मामले में पहले नंबर पर आती है हलकि उनकी एक खुपसूर्थी नेचुरल होती है बिना किसी में कोवर कि लेकिन अब इन कश्मीरी लड़कियों की नैचुरल ब्यूटी में मेकप चारचांत लगा रहा है मिलिये अवन्तिपुरा की रूमी अयूप से जो इसमें महलाओं की मदद कर रही है दरसल उनका एक ब्यूटी पार्लर कम बुटीक है जहां वो कश्मीरी लड़कियों के चहरे को मेकप के जरीए और भी ज्यादा खुबसुरत बना रही है आपको बता दें कि रूमी एक यंग एंटर्परिनॉर है जिन्होंने खुद अपना बिजनिस शुरू किया और तमाम लड़कियों को ऐसा करने का संदेश दे रही है ये खयाल मेरे जहन में ताब आया जब देखा मैंने कि कश्मीर में पार्लर्स बहुत कम है कश्मीर में लड़कियां डरती है पार्लर जाने से लड़कियां ये सोचती है कि अगर हम बाहर निकले तो पता नहीं हमें लोग क्या बोलेंगे तो फिर मेरे जहर में आया कि नहीं हमें करना है हमें जो लडिकियों में डर है वो निकालना है यह तो कोई गलत बात है इनी यह ठीक है Make-up वागिरा ज़रूरी है इनसान के लिए शादी बियाँ मेट तो चलता रहता है मेक-अप तो ये गलत पाथ ही नहीं, फिर हमने स्टार्ट किया। तो कितना सेक्स हो रहे हैं आपका पाम चालगा जिसके रहे हैं जिसके रहे हैं? एक लड़की के लिए तो बैस्ट है, ब्यूटी पार्लर बैस्ट है एक लड़की के लिए और अगर कोई किसी लड़की में पैस्ट है या टैलेंट वागेरा है या करना चाहती है तो यह ठीक है एक लड़की के लिए मैं तो यह मैसेज देना चाहती हूं कि इतनी सारी लड़कियां जो यहां पर कश्मीर में हैं या डिग्रिया वागेरा ली है अगर उनको जॉब नहीं मिर रहा है तो वो कुछ कर सकते हैं जैसे वो अपना बुटीक स्टार्ट कर सकती है या पिर कही और अपना बिजनेस स्टा वही उनके पार्टनर बताते हैं कि वो गरीब और अनाथ दुलहनों को मेक अप वक कपड़ों की सिलाई आदिकी मुफ्त सर्विस देते हैं बहुत लोग ऐसे होते हैं कि जिनका शॉक होता है ब्रैड्स का कि हम मेक ओवर करा सके सजए खुद को एक ऐसा बना सके ऐसा लुक दे सके कि वो लोग देखे उनको बट उनके पास वैसा हिसाब किताब नहीं रहता है कुछ गरीब होता है कुछ औरफन होता है जो नहीं कर प नहीं है यहां जाके अपने आटिस्ट भेज ते उनको फ्रीदेता है सब कुछ नजहां तक कि हमारे जो स्टीचिंग सर्विस हैं वह भी हम उनके लिए बूटीक से फ्रीचिंग करवा देते हैं झाल झाल